अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। Welcome vu for all with Sumaira में मैं हाजिर हूँ CS101 के टॉपिक नंबर 116 के साथ, और इसमें हम कंटिन्यू करेंगे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस को और एक नया टॉपिक इसमें हम स्टार्ट करते हैं वेरिएबल्स एंड डाटा टाइप्स। तो स्टार्ट करते हैं अपना lectures. What is variable. Variable की अगर मैं आप लोगों को एक सिंपल एग्जांपल दूं, हमारे पास दो चीज़ें होती है, एक होती है वेरिएबल और एक होता है कांस्टेंट। वेरिएबल ऐसी क्वांटिटी है जिसकी वैल्यू को ड्यूरिंग प्रोग्राम एग्जीक्यूशन आप चेंज कर सकते हो, हमारे पास कहलाती है वेरिएबल। और ऐसी क्वांटिटी, ऐसी मिकदार जिसको आप चेंज नहीं कर सकते हो कहलाती है कांस्टेंट। अब हमारे पास आप लोगों ने अपना प्रोग्राम है, आप प्रो कोडिंग कर रहे हो तो कोडिंग के थ्रू आपको डायरेक्ट मेमोरी का एक्सेस मिलता है। तो आपने मेमोरी, मेमोरी चूँकि बहुत वाइड है, तो आपने अपना प्रोग्राम मेमोरी के किसी न किसी एरिया के अंदर स्टोर करवाना होता है, तो आपने मेमोरी के उस एरिया को एक नेम देना होता है, ठीक है। आपने मेमोरी के उस एरिया को नेम देना है जिसके अंदर आपका जाके डाटा स्टोर हो, तो वो आपका जो नेम होता है वो हम लोग नेम डिक्लेयर करते हैं वेरिएबल्स के थ्रू। अगर आप उस नेम को चेंज करना चाहते हो, उसमें मॉडिफिकेशंस करना चाहते हो, then आप यूज़ करोगे वेरिएबल्स को। और अगर आप चाहते हो कि आप नेम को थ्रू आउट चेंज ना करो तो आप यूज़ करोगे constant. High level programming languages allow locations in main memory, ठीक है। हमारे पास जो हाई लेवल प्रोग्रामिंग होती है ये अलाउ करती है कि हम मेन मेमोरी के अंदर अपनी किसी भी लोकेशंस को रेफर्ड करें, कोई कोई ना कोई उसको नेम दे, और नेम हमारे पास कलेक्शन होती है, ठीक है। इसके अंदर कॉम्बिनेशन होता है, सिंबल्स भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, इसमें हम लोग अल्फ़ाबेटिक भी यूज़ कर सकते हैं, न्यूमेरिक भी इसमें हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो आप जो एड्रेस को नेम देंगे आपका कहलाता है वेरिएबल्स। नेक्स्ट हमारे पास स्लाइड है डाटा टाइप्स। आपने मेमोरी रिजर्व कर ली, ठीक है। अब मेमोरी के अंदर आप कौन सा डाटा रखना चाहते हो, what is the type of data, किस किस्म का डाटा आपने स्टोर करवाना है, तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं डाटा टाइप। नाम से ही पता है data types, it's mean types of data, के डाटा की कौन सी टाइप्स होंगी। कहता है हमारे पास जो डाटा टाइप्स होती हैं इंक्लूड होती हैं प्रीमिटिव्स इन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। हमारे पास चार तरह की जो है डाटा टाइप्स होते हैं। यहाँ पे हमारे पास जो डाटा टाइप हमें दी गई है इंटीजर्स, शॉर्ट बोलते हैं इंट, फ्लॉट है, करैक्टर्स है, शॉर्ट बोलते हैं चार, और नेक्स्ट हमारे पास है बुलियन। शॉर्ट में मैं आपको बता दूं, अब आपने जो एक ब्लॉक बना लिया मेमोरी के अंदर, आपने बताना है कि आपने उस ब्लॉक के अंदर किस किस्म का डाटा स्टोर करवाना है। अगर तो आपने उसके अंदर नेम सेव करवाने हैं, ठीक है, अगर आपने नेम सेव करवाने हैं, let's suppose आपने स्टूडेंट्स के नेम सेव करवाने हैं तो आप यूज़ करोगे चार करेक्टर डाटा टाइप को। अगर आपने नंबर, उनका रिज़ल्ट या मोबाइल नंबर आपने स्टोर करवाना है, आप यूज़ करोगे इंटीजर्स को, इंट को। अगर आपने इशारिया वाली फ्लोटिंग पॉइंट वाली वैल्यू को स्टोर करवाना है, आप यूज़ करोगे फ्लोट। और बाज़ ऐसी आपकी आ, होती हैं इंस्ट्रक्शंस होती है जिनका जवाब आपने यस और नो में देना होता है, इसके अलावा कोई और एक्सप्लेनेशन नहीं होती है। Let's suppose के आपके पास क्वेश्चन है आर यू मुस्लिम, इसका जवाब हाँ या ना में दो। आर यू मैरिड, इसका आंसर हाँ या ना में, ठीक है। तो ऐसी जो वैल्यूज़ होती है उसका आंसर हम लोग देते हैं बुलियंस के थ्रू। तो ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास है डाटा टाइप्स, और ये डिक्लेयर करती है what type of data we are using in our program. फिर हमारे पास जो है कोई कुछ एग्जांपल्स के लिए लिंक दिया हुआ है, आप इस लिंक पे जो है जाके इसको चेक कर सकते हैं जी। यहाँ पे नेक्स्ट आपकी समरी है, लेक्चर यहाँ पे आप लोगों का होता है कंप्लीट। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आई है कमेंट सेशन में आप मेरे से क्वेश्चन कर सकते हैं। अपना ज़्यादा सारा ख्याल रखिएगा और देखते रहिए Vu For All. अल्लाह हम सब का हामी और नासिर। अल्लाह।